जब मुगल सत्ता में थें तो उस समय बहुत सी लडाईयां लड़ी गई और कुछ ऐसी भी लडाईयां हुई जो उनके अपने भाईयों के बीच हुई थी बादसा बनने की लालज में उन हर सक्स को मरवा दिया गया जो बादसा के लिए खतरा बन सकते थे एक तरफ भाई भाई का खुन बहा रहा है तो कहीं भाई अपने ही भातीजों को मरवा रहा है 28 अक्टूबर 1627 को मुगल बादसा जहांगीर का इंतिकाल हो जाता है इसके बाद जहांगीर के बेटे चत्ता के लिए आपस में भिरने लगते हैं कुछ वक्त के लिए जहांगीर का सबसे छोटा बेटा मिर्जा सहरियार गदी पर बेठा वह लाहोर से समराजी चलाना चाहता था मगर सहजादे खुर्रम के इरादे कुछ और ही थे खुर्रम यानि साजहा जो जहांगीर का तिसरा बेटा था ये वही मुम्ताज थी जिसके याद में साजहा ने ताज महल बनवाया था उसका निकाह मुम्ताज महल से हुआ मुम्ताज के पिता आसफ खान अपने दामाद को बादसा की गदी पर बेठाना चाहते थे आसप ने लाहोर पर चाहाई कर दी और लडाई में सहरियार हार जाता है उसे बंदी बना लिया जाता है कहते हैं कि उसकी आखे भी फोर्दी गई थी बादसा के रुप में साजहा की ताजपोसी होता है उसने अपनी मा नुर जाहा को केत खाने में डिलवा देता है जिसने सहरियार को बादसा बनवाया था साजहा ने 23 जनवरी 1628 को अपने भाई सहरियार और कई भातीजों की हत्या करवा देता है उसने अपने एक भाई खुसरों को पहले ही मरवा दिया था साजहा ने ऐसा इसलिए किया ताकि कोई उसकी सत्ता को चुनोती ना दे सके साजहा की बादसाहत अगले 30 साल तक कायम रही थी साजहा के समें मुगल सामराज्य बहुत उचे लेवल पर था हाला कि उनके सासन का अंध भी सुरुवात की तरह खुन से लाल रहता है 1657 आते आते बुढ़े और बिमार हो चुके साजहा ने सबसे बड़े बेटे दारा सीको को उत्रदिकारी घोसित किया मगर उसके तिसरे बेटे औरंग्जेब जिसके इरादे कुछ और ही थे जिस तरह साजहा के इरादे कुछ और ही थे बादसा बनने के उसी तरह औरंग्जेब के भी इरादे बादसा बनने को थे औरंगजेब ने भी दारसी को समेट अपने सभी भाईयों का कतल करवा दिया साजहां को आगरा की कीले में बंदी बना कर रखा गया और औरंगजेब बादसा बन जाता है जिसके बाद 1666 इस्वी में साजहां आखरी सास लेता है और उसे अपनी बेगम उमताज महल के साज महल में ही दखना दिया जाता है और साजहां का भी अंत उसी तरह दर्दनाक होता है दोस्तों या मुगल समराजी का दो जनरेशन की कहानी है जो खुन से लगपत रही थी अगर वीडियो पसंद आई हो तो वीडियो को लाइक करें और एसा ही और वीडियो के लिए चैनल को सब्स्राइब करें मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में टेक केर बाई